हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी, सुपर टेस्टी निमोना। तो ये देखिए किस चीज़ का निमोना है, आप बताइए। ये है Hare Singhare ka nimona। तो ये आज की थाली हमारी तैयार हो गई है। आपको कैसी लगी ज़रूर लाइक करिए, कमेंट करिए। तो सबसे पहले तो हमें ले लेना है सिंघाड़ा। तो सिंघाड़ा को चार टुकड़ों में कट कर लीजिए ताकि इसका छिलका अच्छे से निकल सके। तो हमने ये देखिए कट कर लिया है इस तरीके से। और जो सॉफ्ट जो उसमें कांटा होता है ना, उसको अलग कर लीजिए। और जो सॉफ्ट छिलका है उसका हम अचार भी बनाएंगे। और मेरे वीडियो में अचार का रेसिपी पड़ा है, आप जाके देख देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी अचार बनता है इसका। तो ये देखिए हमने पूरा सिंघाड़ा छील लिया है और बहुत ही अच्छे से इसको धुल लेंगे। ये देखिए है ना, हमारा एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट जो छिलका है, इसी का हम अचार बनाएंगे। चलिए तो अब चलते हैं गैस की तरफ। हमने जो सिंघाड़ा लिया है ना, उसको अच्छे से धुल के एक बाउल में शिफ्ट कर लिए हैं। ये करीब आधा किलो हमारा सिंघाड़ा है, आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा ही है क्योंकि हमने बनाया है चार लोगों के लिए निमोना। तो दो तीन आलू ले लीजिए मीडियम साइज़ का, या बड़ा हो तो दो ही लीजिए। और इसको भी अच्छे से धुल के साफ़ करके पानी से इसको कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने बड़े ही बड़े टुकड़े किए हैं इसको। निमोना में इसी तरीके से टुकड़े करिए, बहुत छोटा टुकड़ा न करिए, देखने में ऐसे ही अच्छा लगता है। उसी के साथ हमने थोड़ा सा सिंघाड़ा भी बचा लिया है क्योंकि उसमें डालेंगे। चलिए ये सब भी हमारा तैयार हो गया है। जब तैयारी पूरी हुई रहती है ना, तो बहुत ही जल्दी फटाफट सब चीज़ बन के तैयार हो जाता है। तो दो हरी मिर्च हमने लिया है और ये बड़ी चार लिए हैं। साथ ही में अदरक थोड़ा सा डाल देंगे तो इसका फ्लेवर अच्छा आएगा, क्योंकि हमने इसमें प्याज लहसुन कुछ भी नहीं डाला है। अब चलिए इसको पीस भी लेते हैं। तो पूरा डाल लेते हैं, थोड़ा सा बचा लेंगे ताकि उसमें आलू के साथ उसको भी डाल देंगे। तो थोड़ा सा पानी डाल के इसको बारीक पीस लेंगे। ये देखिए हमारा ये पिस रहा है। तो चलिए चेक कर लेते हैं पिसा है कि नहीं। तो इसमें देखिए पूरा अच्छे से नहीं पिसा है, थोड़ा एक आध गुठली रह गया है, तो एक बार फिर से मिक्सी में चर्न कर लेते हैं। तो इसको पीसना बहुत अच्छे से ज़रूरी है।
तो ये भी तैयार हो गया। अब हम रखते हैं कढ़ाई, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। दो से तीन चम्मच हमने सरसों का तेल डाला है। और ये जो बड़ी है ना, इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे, खूब अच्छे से सुनहरा होने तक पका लेंगे। और इस निमोने में ये बड़ी के साथ बनाइए ना, बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही मज़ेदार निमोना बनके तैयार होता है। अब हम उसी तेल में डालेंगे जीरा थोड़ा सा और आलू और जो सिंघाड़ा हमने रखा था ना तो वो भी सिंघाड़ा को भी डाल देंगे। और इसको भी हल्का सा फ्राई करके निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा मतलब भुन जाए दो मिनट के लिए। तो इसको निकाल के उसी सेम कढ़ाई में हम इसको पेस्ट को डालते हैं, जो कि हमने पीस के रखा है सिंघाड़े का। ये देखिए, हमारा ये अच्छे से भुनना बहुत ज़रूरी है। हमने स्टील का कढ़ाई इस पर चढ़ाया है। आप कांति मिट्टी का कढ़ाई हो या लोहे की कढ़ाई में, लोहे के कढ़ाई में थोड़ा सा ना ब्लैक ब्लैक होने लगता है, इसीलिए हम स्टील के कढ़ाई में ये बनाए हैं। तो ये हमारा आधा भुन गया है तो कुछ मसाले डाल देंगे। एक चम्मच हमने डाला हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक ही चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है, जिससे खूब अच्छा चटपटा फ्लेवर आए और कलर भी बहुत ही अच्छा आ जाता है इससे। तो इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और भून लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। और इसको भूनना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही अच्छे से भून लीजिए, खूब अच्छा सोनापन लगता है, तभी निमोना अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमारा ये करीब करीब भुन गया है, अब एकदम भुन गया है। अब चलते हैं इसमें पानी डालते हैं थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा पानी करके डालिएगा, जिससे अच्छे से ये मिलजुल जाए, क्योंकि ना इकट्ठा पानी डाल देंगे तो ये मिलता नहीं अच्छे से, अच्छे से पेस्ट इसका नहीं बनता, गुठलियाँ रह जाती हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल दीजिए इसमें। करीब इतने निमोना में हमने डेढ़ गिलास के करीब पानी डाला है और इसका एकदम ग्रेवी एकदम परफेक्ट हो जाता है। तो ये आलू और सिंघाड़ा और बड़ी साथ में ही हमने डाल दिया है। अब इसको भी हल्का सा भून लेंगे और पानी डाल के इसको तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमारा देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा देखने में तो अच्छा है ही है, टेस्टी भी बहुत ही बनता है। इस समय सीज़न चल रहा है, सिंघाड़ा खूब मिल रहा है मार्केट में, तो आप भी मंगवाइए और सुपर टेस्टी निमोना बनाइए। तो क्योंकि ये सब सीज़न में ही बनता है।
तो ये देखिए हमने पानी भी डाल दिया है और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसको बहुत ही अच्छे से चला के ढक के पका लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है, जो हमने बड़ी डाला है ना, इसके वजह से खूब चटपटा बन के तैयार होता है ये। अब इसको आलू जब तक गल न जाए, पक न जाए तो ढक ढक के इसको पका लीजिए। तो ये हमारा कम्प्लीटली तैयार हो गया है। अब गैस को करते हैं ऑफ़ और इसमें मारते हैं तड़का। तो तड़का हमने डाला है जीरा, देसी घी और लाल मिर्च पाउडर से। तो ये सुपर टेस्टी सा हमारा निमोना बन के तैयार हो गया। अब निकालते हैं गौ माता का खाना सबसे पहले। तो ये देखिए जो भी हमारे किचन में बना है उसको निकाल लेते हैं। सबसे पहले गौ माता को, फिर प्लेटिंग करते हैं। तो चलिए देखती, देखिए क्या-क्या हमने बनाया है आज की थाली में। ये हमने बनाया है मूली के पत्ते की सब्जी। ये रेसिपी आपको अगर चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, तो हम मूली के पत्ते की सब्ज़ी ज़रूर बना के दिखाएंगे। साथ ही में हमने बनाया है रायता खीरे का, और निमोना तो आपने देखा ही है कैसे हम बनाए हैं। बहुत ही सुपर और बहुत ही टेस्टी बना है। और गर्मा गर्म चावल, रोटी और चिप्स या फ्राइम के साथ आप थाली लगाइए, सर्व करिए, घर में सबको खिलाइए और बहुत ही मज़ेदार थाली आज की तैयार हो गई मेरी। ये देखिए बहुत ही टेस्टी लग रही है और बिना प्याज लहसुन का ये हमारी थाली बनके तैयार हुई है। आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा।